आज हम बनाने जारे श्रीखंड यह एक इंस्टेंट स्वीड डिस है फटाफट दो मिनिट में बन जाती है इसके लिए हमें चाहिए एक कप दही दही में बिल्कुल पानी नहीं होना चाहिए हमें दही को छान लिया है हमने आप भी अगर पानी है तो इसको कपड़े में डाल ठाकी यह चंदी में डारके इसका पानी निकाल केशर के धागे हमने दूद में भिगो दिये तीन चार एक टेबल स्पून चीन नी पाउडर लेंगे और क्रश किये वे काजू पांचे पांचे बादाम क्रश्ट किये और छे से साथ इलाच्ची के दाने लेके उसका बादाम काजू और यह जो हमने केसर भी वो के रखाता दूर्द में यह डाल देंगे अब इसको अच्छे से मिक्स करेंगे अब इसमें डाल देंगे चिंडी पाउडर चिंडी आप अपने हिसाब से डाल दे हमें एक टेबल स्पून डाल रहे हैं इसको हमने कप में डाल देंगे इलाइची के पाउडर यह हमारा श्रीखंड त्यार हो गया है अब हम श्रीखंड को मिट्टी के कप में भरेंगे यह आप कटोरी में भी डाल सकते हो इस तरह से इसको भरें इसको हमने कप में डाल लिया अब इसमें हम गार्मिश करेंगे उपर से थोड़े से काजू और बदाम का पाउडर अब इसको आप चाहो तो फ्रीज में रखके खाएं या अभी तुरंत खा लें यह बहुत ही इंस्टेंट अच्छी बनने वाली रेस्पी है इसको जुरूर ट्राई करें थैंक्स पूर वाचिन अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हूँ तो प्लीज कर दिजिए थैंक्यू